जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज हम प्री बोर्ड परीक्षा 2024 कक्षा 12 के लिए विषय भौतिक विज्ञान का प्रश्न पत्र लेकर आए हैं, जो आपके एग्ज़ाम 2023-24 का जो आप लोगों का प्री बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए ये क्वेश्चन पेपर आपके एग्ज़ाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो एक एक क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, तो एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा और इन क्वेश्चंस की आप घर पर प्रैक्टिस करिएगा, जिससे आप इसको आसानी से क्वेश्चन पेपर को हल कर सकें। और आप लोगों की जो बोर्ड एग्जाम की डेट है वो भी आ चुकी है, तो आप लोग अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी शुरू कर दें। जिन्होंने भी तैयारी नहीं शुरू की है तो वो जल्दी जल्दी अपनी तैयारी शुरू कर दें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ में वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। बाद में आप लोग वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपके कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, उनको हम देखेंगे। इसके बाद पूरे पेपर के पैटर्न को समझेंगे और क्वेश्चन को समझेंगे किस टाइप के क्वेश्चंस आपके pre board exam. Pre board exam लेने का मतलब ये होता है कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए कितनी अच्छी प्रैक्टिस है, आपका कितना अच्छा आपका सिलेबस तैयार है। प्री बोर्ड एग्जाम इसके लिए आपके लिए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपका प्रश्न नंबर पहले में क्या होगा, निम्नलिखित में से किस वैद्युत चुम्बकीय तरंग की विकिरण की तरंग दैर्ध्य न्यूनतम है? तो किसकी तरंग दैर्ध्य न्यूनतम होती है? गामा किरणों की होती है। किसकी होती है? गामा किरणों की तरंग दैर्ध्य न्यूनतम होती है। इसके बाद इसी का खा प्रश्न आ जाता है, एक गतिमान कण का संवेग p है, द्रव्य तरंग की तरंग दैर्ध्य होगी। तो यहाँ पर लेमडा बराबर क्या होता है? तो यहाँ पर लेमडा बराबर क्या होता है? एच अपॉन पी होता है। क्या होता है? लेमडा बराबर होता है एच अपॉन पी होता है। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ आंसर आपका फर्स्ट वाला करेक्ट हो जाएगा, lambda equal to H upon P, जहाँ पर लेमडा आपकी तरंग दैर्ध्य हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, किरचॉफ का प्रथम नियम किस संरक्षण पर आधारित है? तो किरचॉफ का जो प्रथम नियम है वो किस पर आधारित है? तो वो आवेश संरक्षण पर आधारित है। किस पर है? आवेश संरक्षण पर आधारित है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? यहाँ आंसर आपका थर्ड वाला करेक्ट हो जाएगा, आवेश संरक्षण। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएन संधि डायोड में उत्क्रम संतृप्त धारा का कारण है केवल। तो क्या कारण है? केवल इसका कारण है अल्पसंख्यक कारण है। क्या है? अल्पसंख्यक। क्या है? अल्पसंख्यक कारण है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पहला, अल्पसंख्यक है। क्या है? अल्पसंख्यक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बामर श्रेणी की न्यूनतम तरंग दैर्ध्य क्या है? तो ये अब आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न यानी कि वन वर्ड टाइप के क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन है, वामन श्रेणी की न्यूनतम तरंग दैर्ध्य क्या है? नेक्स्ट है, एकल गोलीय पृष्ठ के प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र लिखिए, यानी कि एकल गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का यहाँ पर आपको सूत्र लिखना है। इसके बाद है समस्थानिक का अर्थ एक उदाहरण देकर समझाइए। तो समस्थानिक क्या होते हैं? ऐसे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, परमाणु क्रमांक समान होते हैं, वो समस्थानिक कहलाते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा रेडियो एक्टिव किरणों को विभेदन क्षमता के बढ़ते क्रम में आपको यहाँ पर लिखना है। क्या है? रेडियो एक्टिव किरणों को विभेदन क्षमता के बढ़ते हुए क्रम में आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद है संधारित्र की धारिता को कैसे बढ़ाया जा सकता है। क्या है? संधारित्र की धारिता जो है उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पर C बराबर क्या होता है? Q upon V होता है। क्या होता है? Q upon V, यानी कि अगर विभवांतर का मान कम कर दिया जाए तो यहाँ पर जो है संधारित्र की धारिता बढ़ जाएगी। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंड गेट के लिए लॉजिक प्रतीक, बुलियन व्यंजक तथा इसकी सत्यता सारणी आपको यहाँ पर बनानी है। किसके लिए? एंड गेट के लिए। क्या है? एंड गेट के लिए आपको यहाँ पर लॉजिक प्रतीक, बुलियन व्यंजक तथा इसकी सत्यता सारणी आपको यहाँ पर बनानी है। इसके बाद तीसरे का का प्रश्न है, जिसमें आपसे कहा गया है वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा तथा मात्रक लिखिए, ऋणात्मक वैद्युत फ्लक्स का क्या अर्थ है। तो यहाँ पर वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा क्या है तथा उसका मात्रक लिखना है और ऋणात्मक वैद्युत फ्लक्स क्या है उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद आपका न्यूमेरिकल आ जाता है, एक तार में पाँच एम्पियर की धारा बह रही है, तार के अनुप्रस्थ काट से प्रति मिनट कितने इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं। ये आपको यहाँ पर न्यूमेरिकल सॉल्व करना रहेगा। तो न्यूमेरिकल भी आपको लगभग यहाँ पर आपके हाफ न्यूमेरिकल होते हैं और हाफ एक्टिव, यानी कि आपको अगर अथवा में हाफ दिया जाता है, यानी कि अथवा में अगर आपको न्यूमेरिकल तो अथवा में एक थ्योरी का क्वेश्चन होगा। तो यानी कि दोनों का जो। इसके बाद नेक्स्ट है डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का व्यंजक ज्ञात कीजिए, यानी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य है उसके लिए आपको यहाँ पर व्यंजक ज्ञात करना है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी की द्वितीय रेखा की तरंग दैर्ध्य रिडबर्ग नियतांक के पदों में ज्ञात कीजिए। क्या है? हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी की द्वितीय रेखा की तरंग दैर्ध्य जो है वो रिडबर्ग नियतांक के पदों में आपको ज्ञात करना है। इसके बाद यहाँ पर तीन के का के आपके चार प्रश्न हो जाते हैं। इसके बाद चार का आपका चौथा क्वेश्चन आता है जिसमें आपका का प्रश्न है। क्या प्रश्न पूछा गया है? तो यहाँ पर परस्पर संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयोजन की फोकस दूरी के लिए सूत्र निर्मित कीजिए। मतलब क्या होगा, यहाँ पर इस प्रकार यहाँ पर आपके दो लेंस पतले रखे होंगे, इनके बीच जो फोकस दूरी का सूत्र होगा वो आपको यहाँ पर निकालना रहेगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी का आपका खा आ जाता है, जिसमें आपसे पूछा गया आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत समीकरण का निगमन कीजिए। क्या है? आइंस्टीन ने जो प्रकाश वैद्युत समीकरण दिया था उसका आपको यहाँ पर निगमन करना होगा। क्या करना होगा? निगमन करना होगा। इसके बाद है ब्रूस्टर के नियम से सिद्ध कीजिए अपवर्तित तथा परावर्तित किरणें परस्पर लंब होती हैं। क्या है? जो बूस्टर ने नियम दिया था उसके आधार पर आपको सिद्ध करना है कि अपवर्तित तथा परावर्तित किरणें परस्पर लंब होती हैं। नेक्स्ट है आपका एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए। इसकी सहायता से एक अनंत लंबाई के सीधे धारावाही तार से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र स्थापित कीजिए। यानी कि जो एम्पियर का परिपथीय नियम है इसकी सहायता से आपको एक अनंत लंबाई के सीधे धारावाही तार से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र स्थापित करना है। इसके बाद इसी का जो लास्ट क्वेश्चन आपका बचता है प्रश्न नंबर चौथे का, जिसमें क्या कहा गया है, एक कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक आपको यहाँ पर दिया गया है। इसमें वैद्युत धारा पाँच मिली सेकेंड में दो एम्पियर से बारह एम्पियर हो जाती है। कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। क्या है? कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। इसके बाद प्रश्न नंबर पाँच आ जाता है। तो प्रश्न नंबर पाँच में आपकी का प्रश्न में पूछा गया है, क्या पूछा गया है? पतले समतल उत्तल लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है। कितनी है? 20 सेंटीमीटर है तथा उसके पदार्थ का अपवर्तनांक यानी कि एन का मान आपको दिया गया है। इस लेंस के उत्तल पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या आपको यहाँ पर ज्ञात करनी है। क्या करनी है? वक्रता त्रिज्या आपको यानी कि रेडियल are ज्ञात करना है। इसके बाद पाँच का खा प्रश्न है, किसी छोटी दूरबीन के अभिदर्शक की फोकस दूरी 144 सेंटीमीटर है तथा नेत्रिका की फोकस दूरी 6 सेंटीमीटर है। दूरबीन की आवर्धन क्षमता कितनी है? अभिदर्शक तथा नेत्रिका के बीच पृथक्कन दूरी क्या है? तो यहाँ पर आपको बतानी है पृथक्कन दूरी क्या है। इसके बाद इसी का गा प्रश्न है, एलईडी क्या है? क्या प्रश्न है? एलईडी क्या है? परिपथ बनाकर वी आई अभिलाक्षणिक को प्रदर्शित कीजिए। क्या है? वी आई अभिलाक्षणिक वक्र को प्रदर्शित कीजिए। इसके बाद गा है किरचॉफ के नियमों को परिपथ चित्र बनाकर समझाइए। क्या है? किरचॉफ के जो नियम है उनको परिपथ चित्र के माध्यम से आपको समझाना है। इसके बाद छह प्रश्न यानी कि छठवां प्रश्न आता है। इसमें अब आपको क्या होंगे, एक न्यूमेरिकल दिया जाएगा, एक आपको थ्योरी दी जाएगी। तो उनमें से आपको जो आता हो, जो आपको पसंद हो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे संधारित्र की धारिता की परिभाषा लिखिए, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक प्राप्त कीजिए, इसकी धारिता कैसे बढ़ाई जा सकती है। अगर आपको ये नहीं आता है तो अथवा वाला आप कर सकते हैं।
रेखीय आवेश घनत्व का क्या तात्पर्य है? गॉस की प्रमेय की सहायता से एक समान रूप से आवेशित अनंत लंबाई के सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। तो यहाँ पर आपको दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना रहेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है। दो गुणे दस की घात माइनस दस मीटर त्रिज्या के एक वृत्ताकार मार्ग पर एक इलेक्ट्रॉन तीन गुणे दस की घात छः मीटर प्रति सेकंड की एक समान चाल से चक्कर लगा रहा है। वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। Mu naught upon four pi आपको दिया गया है दस की घात माइनस सात वेबर प्रति एम्पियर, और यहाँ पर ई का मान आपको दिया गया है one point six two ten की पावर नाइनटीन कूलाम। अथवा में अगर आप ये दूसरा कर सकते हैं, दो समांतर धारावाही चालकों के बीच कार्य करने वाले बल का सूत्र प्राप्त कीजिए। तो यहाँ पर देखिए आपको एक न्यूमेरिकल दिया गया, एक थ्योरी दी गई है। तो यहाँ में से आपको जो आता हो, न्यूमेरिकल आता हो तो न्यूमेरिकल कर सकते हैं, थ्योरी आती है तो आप थ्योरी कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट आता है। तो क्वेश्चन नंबर एट में आपको क्या दिया गया है, एलसीआर संयोजन के लिए श्रेणी क्रम अनुनादी परिपथ बनाइए। इस परिपथ के अनुनादी आवृत्ति का सूत्र ज्ञात कीजिए। अनुनादी आवृत्ति प्रतिरोध पर कैसे निर्भर करती है। अथवा में आप दूसरा कर सकते हैं, यंग के प्रयोग में चार हजार एंगस्ट्राम तरंगदैर्ध्य का प्रकाश प्रयुक्त करने पर दो मीटर दूरी स्थित पर पर्दे दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई जीरो पॉइंट छः एम एम प्राप्त होती, एम एम में लिखा हुआ मतलब कि एम एम प्राप्त होती है। यदि पूरा उपकरण वन पॉइंट फाइव एफ अपवर्तनांक की द्रव में डुबो दिया जाए तो फ्रिंजों की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। क्या है, फ्रिंजों की चौड़ाई ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऊपर दिया गया थ्योरी वाला, यहाँ पर आपको न्यूमेरिकल, तो आपको जो पसंद हो वो आप कर सकते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट, एनपीएन ट्रांजिस्टर में वैद्युत चालन की क्रिया को समझाइए। इसमें पतला, इसमें आधार पतला क्यों होता है, पीएनपी ट्रांजिस्टर की तुलना में यह अधिक उपयोगी क्यों है, ये आपको बताना है। अथवा में यहाँ पर दोनों आपको थ्योरी दी गई है। हाइगेंस के द्वितीयक तरंगाओं के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। तो यहाँ पर आपको टोटल नौ प्रश्न दिए जाते हैं, नौ प्रश्नों को आपको पूरा पूरा सॉल्व करना होता है। तो ये आपका प्री बोर्ड का क्वेश्चन पेपर हो जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, आप Hindustan knowledge डॉट कॉम पर जाएंगे। कहाँ जाएंगे, Hindustan knowledge डॉट कॉम पर जाएंगे। वहाँ पर आपको मेनू में मॉडल पेपर का सेक्शन मिलेगा, वहाँ पर आपको क्लास ट्वेल्थ करना है, वहाँ पर आपको प्री बोर्ड के मिल जाएंगे मॉडल पेपर की पीडीएफ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी कैसे आप लोगों को मॉडल पेपर डाउनलोड करने हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।